हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं एस मनी, आपका प्यारा सा physics टीचर, और आप सारे स्टूडेंट्स का मोस्ट welcome करता हूं AIMING HIGH में। Dear students, जैसा कि आपको पता है कि हम लोग board exam के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि बोर्ड एग्जाम में हर बार पूछा जाता है, उस तरीके का क्वेश्चंस एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लास्ट ईयर भी मैंने दिया था vvi objective questions, अपने सीनियर से पूछिएगा, बहुत ज्यादा क्वेश्चन मैच किया था। इस ईयर भी आप लोगों को दे रहा हूं, बहुत ज्यादा मैच करेगा। बस सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बेहतर तरीके से कॉपी पे लिखते चलिए और समझते चलिए। तो आज हम लोग vvi objective का 9.6 नंबर सेट स्टार्ट करेंगे, मतलब कि ऑप्टिक्स चैप्टर का छठा सेट। आप लोगों के प्यार के कारण इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से स्टार्ट किया था और उसके बाद ऑप्टिक्स पढ़ लिया, ray optics के बाद वेव पढ़ेंगे, फिर मॉडर्न पढ़ेंगे और फिर खत्म हो जाएगा। उसके बाद कोई और प्लान लाएंगे आप लोग के लिए, देखते हैं क्या करते हैं। लेकिन क्वेश्चंस आज का स्टार्ट करते हैं। और बिल्कुल मेरे Dear students, physics में डरने की बात नहीं है। आप लोग बोलते थे ना आपके सीनियर कि डरने की क्या बात है जब एस मनी सर का साथ है, बिल्कुल वही बात। physics में डरना मना है। अब ऑनलाइन क्लास पढ़िए, आप physics बेहतर तरीके से सीखिएगा कम टाइम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के जरिए। डिटेल कोर्स तो AIMING HIGH App में आपको मिल ही जाएगा। पहले क्वेश्चन में कहा जा रहा है, when ray of light goes from one medium to another then which of the following not changes। यानी कि जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में, तो कौन चेंज नहीं होता है, किसका मान बदलता नहीं है। किसका नहीं बदलता उसको भी थोड़ा सा साइड में रखते हैं। लेकिन ये चीज तो मेरे सारे बच्चों को पता होगा कि जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो अपने रास्ता से मुड़ जाता है, और इस घटना को हम लोग बोलते हैं रिफ्रैक्शन। इसी घटना को बोलते हैं रिफ्रैक्शन। और मैंने पीछे की वीडियो में भी, डिटेल्ड वीडियो में तो बहुत अच्छी तरीके से आप लोग को पढ़ाया ही हूं कि जब लाइट का रिफ्रैक्शन होता है तो इसीलिए रिफ्रैक्शन होता है क्योंकि उसकी वेलोसिटी चेंज हो जाती है। जैसे मान लीजिए पहले लाइट एयर में था, एयर के बाद ग्लास में आया, तो ग्लास में जैसे ही आया इसका वेलोसिटी चेंज हो गया, बदल गया, इसलिए तो ये अपने रास्ता से मुड़ गया ना लाइट। तो एक बात तो सबको याद रखना कि जब भी लाइट का रिफ्रैक्शन होता है, ये बोलिए या ये बोलिए कि प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है, ये बोलिए, दोनों बात तो एक ही है ना। तो जब भी ये घटना घटता है स्टूडेंट्स, तो ऑब्वियस सी बात वेलोसिटी तो पक्का चेंज हो जाता है, इसमें नो डाउट। और वेलोसिटी चेंज होगा तो वेवलेंथ भी चेंज हो जाएगा। बिल्कुल मैं कह रहा हूं स्टूडेंट्स की वेलोसिटी अगर चेंज होगा तो वेवलेंथ भी चेंज हो जाएगा, क्योंकि आप देखो ना कि एयर में ज्यादा वेवलेंथ होता है और ग्लास में वेलोसिटी कम था, इसलिए वेवलेंथ भी कम जाता है। फ्रीक्वेंसी नहीं चेंज होता है। मैं बताया भी था बहुत पहले, कहा था आपसे स्टूडेंट्स कि फ्रीक्वेंसी इसलिए नहीं ना चेंज होता है क्योंकि फ्रीक्वेंसी सोर्स पे, लाइट का जो सोर्स है उस पे निर्भर करता है, माध्यम पे निर्भर नहीं करता है। माध्यम पे हमारा वेलोसिटी निर्भर करता है, इसलिए माध्यम चेंज होने से वेलोसिटी बदल जाता है।
मीडियम पे हमारा वेवलेंथ डिपेंड करता है, जब मीडियम चेंज होता है तो वेवलेंथ भी चेंज हो जाता है, परंतु फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होता है। इसका सही आंसर ए होगा। इसलिए फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होता है क्योंकि फ्रीक्वेंसी होता क्या है याद करिए तो, एक सेकंड में जितना नंबर ऑफ वेव बना, जैसे एक सेकंड में अगर मान लीजिए 10 to the power 14 hertz frequency है, तो एक सेकंड में 10 to the power 14 wave बनेगा। तो एक सेकंड में अगर 10 to the power 14 wave बनेगा यहाँ पे, तो जाएगा भी इस माध्यम में 10 to the power 14, आएगा 10 to the power 14 तो जाएगा भी 10 to the power 14। मतलब कि फ्रीक्वेंसी पे कोई असर नहीं पड़ता है, वेलोसिटी और वेवलेंथ बदल जाता है। ओके, और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो हर एक माध्यम का अलग अलग, हर एक मीडियम का होता ही है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, सेकंड क्वेश्चन पे। लेकिन जितने भी न्यू स्टूडेंट हैं पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए। जल्दी से स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, ताकि हम लोग बेहतर तरीके से, या यूं बोले बहुत बेहतर तरीके से स्टडी कर सकें। सेकंड क्वेश्चन में कहा जा रहा है reason of colour of light is, मतलब कि रंग का, लाइट का जो कलर है उसका मुख्य कारण क्या है? वेवलेंथ। मैं ये भी बता चुका हूं पीछे के क्लासेस में कि स्टूडेंट्स होता क्या है कि अलग अलग रंग, चाहे रेड हो, ऑरेंज हो, येलो हो, ग्रीन हो, ब्लू हो, इंडिगो, वायलेट हो, सब रंग का वेवलेंथ अलग अलग होता है, लैम्डा अलग अलग होता है, इसलिए सबका कलर भी अलग अलग होता है। अब या तो लैम्डा अलग अलग बोलिए या फ्रीक्वेंसी अलग अलग बोलिए। जब माध्यम सेम है, मीडियम सेम है, और उसमें अगर वेवलेंथ जैसे रेड का अलग होगा, ऑरेंज का अलग होगा, येलो का अलग होगा, लैम्डा अलग अलग, तो फ्रीक्वेंसी भी अलग अलग होगा। तो आप बोल सकते हैं कि लाइट के कलर का कारण फ्रीक्वेंसी भी बोल सकते हैं, या तो फ्रीक्वेंसी बोलिए या वेवलेंथ बोलिए, दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है। ओके, इसका सही आंसर हमारा ए हो जाएगा। और सारे बच्चों को यह बात याद रखनी है कि reason of colour of light is, reason of colour of light is wavelength या फिर फ्रीक्वेंसी। जैसे रंग, लाल रंग का लाल रंग इसलिए होता है क्योंकि उसका वेवलेंथ अलग होता है, ब्लू का ब्लू इसलिए होता है अलग रंग क्योंकि उसका भी वेवलेंथ अलग अलग होता है। यस, बिल्कुल सही। थर्ड नंबर क्वेश्चन में आ गए। थर्ड में कहा जा रहा है कि rainbow forms due to phenomenon of, यानी रेनबो किस घटना के कारण बनता है। मुझे तो लगता है कि मेरे सारे वाले स्टूडेंट्स को यह बेहतर तरीके से पता होगा कि रेनबो जो बनता है, इंद्रधनुष जो बनता है मेरे डियर स्टूडेंट, वो लाइट के स्कैटरिंग के कारण बनता है। आपको पता होगा ना, सॉरी लाइट का स्कैटरिंग नहीं, मिस्टेक से बोल दिया, बल्कि लाइट के डिस्पर्सन के कारण। डिस्पर्सन जानते हैं ना कि जब लाइट प्रिज्म पे आता है तो वो अपने रंगों में टूट जाता है, 7 रंगों में टूट जाता है, इसी घटना को बोलते हैं डिस्पर्सन। और वैसे ही लाइट जब हमारा वाटर्स मॉलिक्यूल्स, वाटर्स सॉरी वाटर के ड्रॉप पे गिरता है उसमें रेनबो बनता है। जैसे कि ऐसा थोड़ी है कि लाइट का डिस्पर्सन जो है वो सिर्फ और सिर्फ प्रिज्म से ही गुजरने के बाद होता है, अरे किसी भी ट्रांसपेरेंट मीडियम से हो सकता है। तो जब वर्षा पड़ता है तो वर्षा पड़ने के बाद कुछ वर्षा का बूंद वातावरण में, वायुमंडल में रह जाता है और इस पे जब प्रकाश गिरता है तो उसके डिस्पर्सन के कारण हमारा इंद्रधनुष बनता है। तो ये तो बहुत सिंपल सा चीज है, याद रखना, डिस्पर्सन के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, अगले क्वेश्चन में, और नेक्स्ट क्वेश्चन भी रेनबो से ही रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि primary rainbow forms when sunlight inside raindrop, मतलब कि प्राइमरी रेनबो कब बनता है? जब सनलाइट रेनड्रॉप के अंदर क्या होता है। तो सुनिए, रेनबो भी ना दो तरीके का होता है, एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी। आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं स्टूडेंट्स, रेनबो भी दो तरीके का होता है, प्राइमरी और सेकेंडरी। तो जो प्राइमरी रेनबो होता है ना, उसमें क्या होता है कि वर्षा का मान लीजिए बूंद है, वाटर ड्रॉप है, और इस पे लाइट रे आया, तो इसके बाद ऑब्वियस सी बात रिफ्रैक्शन होगा, फिर यहां से ऐसे ऐसे करके बनता है प्राइमरी। मतलब प्राइमरी में दो बार, एक बार यहां और एक बार यहां, दो बार रिफ्रैक्शन होता है। रिफ्रैक्शन जानते हैं ना, जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है तो देखिए ना, हवा से जब लाइट वाटर के अंदर जा रहा है तब एक बार रिफ्रैक्शन हुआ, और एक बार वाटर से हवा में आ रहा है तब रिफ्रैक्शन हुआ, तो दो बार रिफ्रैक्शन होता है। और चूंकि यहां से टकरा के लौट रहा है ट्रांसपेरेंट मीडियम से, तो कह सकते हैं कि एक बार टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है। जानते हैं ना आप लोग कि जब किसी ट्रांसपेरेंट मीडियम से लाइट बाहर आता है डेंसर से रेयरर में, और एंगल क्रिटिकल एंगल से अधिक हो, तो उस समय लाइट मुड़ जाता है, मतलब लाइट रिटर्न हो जाता है, पास नहीं करता है। उसी घटना को तो बोलते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे आप किसी भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो, जेई का प्रिपरेशन कर रहे हो, नीट का प्रिपरेशन कर रहे हो, या फिर किसी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो याद रखना है कि प्राइमरी रेनबो दो बार रिफ्रैक्शन और एक बार टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण बनता है। ओके, और जितने भी स्टूडेंट्स AIMING HIGH का ऐप डाउनलोड करके उसके कोर्स में हैं, और अगर कोर्स बेहतर तरीके से पढ़े हैं, डिटेल वाला कोर्स, समझ रहे हैं ना, क्योंकि अगर आप लोग बाद में अभी तो हैं तो नहीं होंगे, लेकिन जब आप बाद में वीडियो देख रहे होंगे तब तक आप कोर्स में होंगे, तो आप कमेंट करके जरूर बताइए मेरे डियर वाले स्टूडेंट्स कि आखिर सेकेंडरी रेनबो कब बनता है। प्राइमरी रेनबो तो जान गए कि दो बार रिफ्रैक्शन और एक बार टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण बनता है। सेकेंडरी रेनबो कब बनता है बताइए कमेंट करके, डिटेल में मैं पढ़ा चुका हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा जा रहा है value of refractive index with increasing in wavelength is. Wavelength बढ़ने से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे क्या असर पड़ता है? बढ़ता है, ऑप्शन बी में घटता है, चेंज नहीं होता है, नन ऑफ these, इसमें कोई नहीं। पहले समझते हैं बेहतर तरीके से। देखिए तो इतना तो पता होगा आप लोगों को, मैं पढ़ाया भी हूं कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वेवलेंथ का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है।
नहीं पढ़े हैं तो जान लीजिए कि किसी भी माध्यम का जो के लिए रंग के लिए जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है किसी मीडियम के लिए, किसी कलर के लिए म्यू, वो लैम्डा यानी वेवलेंथ का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। और अगर हम सही ढंग से बात करें मेरे डियर स्टूडेंट, तो आपको भी पता होगा कि जो 7 विजिबल कलर होता है, इन सातों विजिबल कलर में रेड का वेवलेंथ जो होता है वो सबसे अधिक होता है रेड का, और वायलेट का वेवलेंथ सबसे कम होता है। तो चूंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वेवलेंथ का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, इसलिए जिसका वेवलेंथ ज्यादा होगा उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम हो जाएगा। मतलब कि रेड का वेवलेंथ ज्यादा है तो रेड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होता है, और वायलेट का वेवलेंथ कम है इसलिए इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होता है। तो याद रखिएगा, कह रहा है कि लैम्डा के बढ़ने से क्या होता है, तो लैम्डा बढ़ेगा, वेवलेंथ बढ़ेगा तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कमेगा। इसका आंसर हो जाएगा डिक्रीजेस। याद रखिएगा, अगर आपको कोई चार रंग दे दे ऑप्शन में और रंग देकर पूछे कि किस रंग के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होगा या कम होगा, देख लीजिएगा कि जिसका लैम्डा ज्यादा होगा, वेवलेंथ ज्यादा होगा, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा, या जिसका लैम्डा कम होगा उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अधिक होगा। हालांकि फिलहाल इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि वेवलेंथ बढ़ने से क्या होगा, तो वेवलेंथ बढ़ेगा तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कमेगा, इसका आंसर हो जाएगा डिक्रीजेस। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, अगले नंबर क्वेश्चन पे, और देखते देखते आ गए अगले नंबर क्वेश्चन में स्टूडेंट। इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि refractive index of glass is maximum for, अच्छा, ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसके लिए अधिक होता है, तो जिसका वेवलेंथ कम है उसके लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अधिक हो जाएगा। ऊपर ना शॉर्टकट में हमने पढ़ा, बताइए किसका वेवलेंथ कम होता है, रेड है, फिर ग्रीन है, फिर ब्लू है। रेड ग्रीन ब्लू, यानी ब्लू का वेवलेंथ सबसे कम होता है इसलिए इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे अधिक हो जाएगा। इसका सही आंसर बी हो जाएगा, ब्लू। नेक्स्ट में चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन में कहा जा रहा है for light goes from glass to air, जब लाइट हमारा ग्लास से एयर में जा रहा है, critical angle is minimum for, अच्छा क्रिटिकल एंगल किसके लिए मिनिमम है, किसके लिए सबसे कम है, कब, जब लाइट हमारा ग्लास से एयर में जा रहा है तब। देखिए स्टूडेंट्स, आप लोग पढ़े होंगे कि क्रिटिकल एंगल का formula 1 by C equal, sorry sine C equal to 1 by mu होता है। और क्वेश्चन में करा किसके लिए क्रिटिकल एंगल मिनिमम होगा, सबसे कम होगा, तो देखिए क्रिटिकल एंगल मिनिमम तो उसी के लिए होगा जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैक्सिमम होगा, क्योंकि दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। देखिए दोनों डायरेक्टली है कि इनवर्सली, इनवर्सली है ना, तो क्रिटिकल एंगल मिनिमम सबसे कम उसी के लिए होगा जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अधिक होगा। और किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे अधिक होता है, जिसका वेवलेंथ सबसे कम होता है। किसका वेवलेंथ सबसे कम होता है आपको पता ही होगा, वायलेट का। वायलेट का ना होता है स्टूडेंट्स, यानी वायलेट का वेवलेंथ सबसे कम कम, इसलिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे अधिक, इसलिए क्रिटिकल एंगल सबसे कम। ओके, तो याद रखना है वायलेट। अगर बोलता कि सबसे अधिक क्रिटिकल एंगल किसके लिए होगा तो रेड हो जाता। तो मैं लिख ही देता हूं, देखिए ना, ROYGBIV, तो ऊपर जाने पे लैम्डा बढ़ता है, ऊपर तीर दिया मतलब बढ़ता है, ओके, और लैम्डा बढ़ रहा है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नीचे आने पे बढ़ता है, और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नीचे आने पे बढ़ रहा है अगर, तो क्रिटिकल एंगल जो है ऊपर जाने पे बढ़ेगा। रेड के लिए क्रिटिकल एंगल सी से दिखाते हैं ना इसको, सी से, रेड के लिए क्रिटिकल एंगल ज्यादा हो जाएगा और वायलेट के लिए कम होगा, इसका आंसर हो जाएगा रेड। और वैसे भी AIMING HIGH app में डिटेल में मैं पढ़ा रखा हूं, आप लोग को तो मिल ही जाएगा लेक्चर वीडियो ऑप्टिक्स का, मैं ये सब पढ़ा रखा हूं, एक बार जाकर देख लीजिएगा। रिफ्रैक्शन एट प्लेन सरफेस वाले में I think मिल जाएगा मुझे, आपको एक बार देखना पड़ेगा, वही सब लेक्चर में कहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा जा रहा है for small angle of incidence minimum angle of deviation through a prism of refractive index mu is. अच्छा, एक प्रिज्म है जिसका एंगल काफी छोटा यानी पतला प्रिज्म है, तो पतला प्रिज्म के लिए डेविएशन का फार्मूला क्या होता है, हमसे यही पूछा जा रहा है। और चार ऑप्शन दे रखा है, चार ऑप्शन दे रखा है कि प्रिज्म में डेविएशन का फार्मूला क्या होता है मिनिमम डेविएशन का पतले प्रिज्म के लिए। तो पतले प्रिज्म के लिए हम सबको पता होगा स्टूडेंट कि डेविएशन का फार्मूला होता है a into mu minus 1। Prove भी करवाया था आपको और बोला था कि 5 नंबर में ये प्रूव करने वाला पूछता है। आ रहा है धुंधला धुंधला याद, और नहीं याद आ रहा तो याद कीजिए कि मैंने फार्मूला किया था कि प्रिज्म का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा वो sine minimum deviation plus a by 2 divided by sine a by 2। ये फार्मूला हमने प्रूव किया था क्या? और यही फार्मूला प्रूव करने के बाद मैंने बोला भी था कि इसी में अगर प्रिज्म को पतला कर दीजिएगा, एंगल को काफी छोटा ले लीजिएगा, तो इसी को एक कदम आगे बढ़ाने के बाद ये वाला फार्मूला प्रूव हो जाता है। तो पतले प्रिज्म के लिए फार्मूला होता है a into mu minus 1 deviation का। मोटा प्रिज्म रहेगा तो ये वाला लगेगा, नीचे वाला फार्मूला। और 5 नंबर के डेरिवेशन में भी पूछता है, समझ रहे हैं, 5 नंबर के डेरिवेशन में ही पूछता है। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं स्टूडेंट, अगले क्वेश्चन पे आ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट में कहा जा रहा है maximum deviated constituent of white light when it cross the prism. अच्छा, जब प्रिज्म से क्रॉस करता है तो सबसे ज्यादा कौन डेविएट होता है? सबको पता होगा कि लाइट आता है तो सबसे कम रेड मुड़ता है, सबसे ऊपर में रेड होता है, सबसे नीचे वायलेट होता है। तो कहा जा रहा है क्वेश्चन में कि मैक्सिमम, तो मैक्सिमम वायलेट मुड़ता है, समझ रहे हैं ना, सबसे ज्यादा डेविएशन वायलेट का होता है। सबसे कम पूछता तो रेड का बोल देते। अब ये तो थ्योरेटिकली आप समझ गए, ये जानते भी होंगे डायग्राम कि वायलेट सबसे ज्यादा मुड़ता है, सबसे ऐसे लाइट आया सबसे ज्यादा वायलेट मुड़ गया, रेड सबसे कम मुड़ता है। परंतु आप चाहे तो इसे मैथमेटिकल भी देख सकते हैं।
देखिए ना, डेविएशन का फार्मूला क्या होता है, A into mu minus 1। तो कह रहा है कि मैक्सिमम डेविएशन किसका होगा, तो मैक्सिमम डेविएशन, जो डेविएशन है सबसे ज्यादा उसी का होगा जिसका म्यू ज्यादा होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होगा। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा उसी का होगा, किसका होगा, उसी का होगा जिसका वेवलेंथ कम होगा। ऊपर मैंने बताया है ना कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और वेवलेंथ इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। वेवलेंथ सबसे कम किसका होगा, वायलेट का, यानी वायलेट कलर का वेवलेंथ कम है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अधिक है, और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अधिक है तो डेविएशन भी अधिक है। आ रही बात समझ में क्या करें? और वैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर अधिक है स्टूडेंट्स तो क्रिटिकल एंगल कम है। समझ रहे हैं मैं क्या कर रहा हूं? डिपेंड करता है अच्छे से कॉन्सेप्ट पढ़ने पर। बढ़िया से एक बार कॉन्सेप्ट पढ़ लिए ना अच्छा से, जो कि एकदम बिल्कुल दिलदार टीचर मिल जाए, बढ़िया से दिल साल भर पढ़ाने वाला, मजा आ जाएगा। इसलिए क्लास ज्वाइन कीजिए ऐसे टीचर पे जो आपको समय दे के पढ़ा रहे हो बेहतर तरीके से। ऐसा नहीं कि टीचर्स के पास समय ही नहीं पढ़ाने का हो, तो जब उनके पास खुद समय नहीं है तो आपको कहां से डिटेलिंग में एक बात को चार चार बार बोलकर समझाएंगे। समझ रहे हैं मेरी बात को? नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, अगले क्वेश्चन में, और देखते देखते आ गए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए इसका बताइए, करा मिनिमम डेविएटेड कंस्टिट्यूएंट, ऊपर कौन था? ऊपर था मैक्सिमम डेविएटेड। मैक्सिमम डेविएटेड तो हो गया वायलेट, मिनिमम डेविएटेड कह रहा है तो मिनिमम डेविएटेड रेड होगा। रेड का डेविएशन सबसे कम होता है, ओके। क्यों? क्योंकि रेड का डेविएशन सबसे कम इसलिए होता है क्योंकि रेड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होता है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम क्यों होता है? क्योंकि वेवलेंथ ज्यादा होता है। भाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और वेवलेंथ इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है ना, तो रेड का वेवलेंथ ज्यादा होता है इसलिए तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होता है ना, ऊपर ही बताए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, अगले क्वेश्चन में आ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट में कहा जा रहा है in a spectrum developed by prism deviation of red colour is minimum because. अच्छा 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 अच्छा, कह रहा है कि डेविएशन रेड कलर का सबसे कम होता है, क्यों? और ऑप्शन में देखिएगा तो वेलोसिटी के टर्म में दिया हुआ है ऑप्शन, समझ रहे हैं ग्रेटर देन, क्योंकि स्पीड के टर्म में दिया हुआ है ऑप्शन, क्योंकि इसका स्पीड ज्यादा होता है कम होता है। देख लेते हैं, एक चीज तो पता है कि रेड का डेविएशन सबसे कम, डेविएशन का फार्मूला होता है a into mu minus 1, अभी हम लोगों ने देखा था। तो रेड का डेविएशन सबसे कम इसलिए होता है क्योंकि रेड का म्यू सबसे कम होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे कम होता है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रेड का सबसे कम क्यों होता है? क्योंकि लेमडा अधिक होता है, वेवलेंथ अधिक होता है, और अगर वेवलेंथ अधिक है तो वेग जो है, स्पीड है, वो भी सबसे अधिक होगा। जो वेलोसिटी है, स्पीड है, हिंदी में वेग बोलते हैं, वेग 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 वेग, ऐसे वेलोसिटी को वेग। तो वेग अधिक होगा तभी तो वेवलेंथ अधिक होगा ना, और वेवलेंथ अधिक हो जाएगा तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा, क्योंकि दोनों व्युत्क्रमानुपाती होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, और ये कम तो ये। और नहीं तो ऐसे भी समझिए ना, कि रेड का सबसे ज्यादा स्पीड होता है, इसलिए वो आता है तुरंत एकदम से पार कर जाता है, ज्यादा नहीं मुड़ता है। और जो वायलेट होता है उसका सबसे कम स्पीड होता है, इसलिए वो ज्यादा मुड़ जाता है। ऐसे भी आप समझ सकते हैं, वायलेट नीचे हुआ, रेड आपका ऊपर हुआ। ओके, तो याद रखना है कि रेड का लैम्डा सबसे अधिक होता है, इसलिए वेग भी स्पीड भी सबसे अधिक होता है। इसका सही आंसर हो जाएगा A, greater than other colour, because its speed is greater than other colour. Next question 12 में चलते हैं, देखते देखते 12 में आ गए। 12 में कहा जा रहा है ray of light not deviated through. अच्छा, रे ऑफ लाइट किससे नहीं डेविएट होता, किससे नहीं मुड़ता है? ऑप्शन ए में कह रहा है perpendicular reflected through plane mirror, इससे तो मुड़ता ही है। अगर प्लेन मिरर पे परपेंडिकुलर आया तो सीधा मुड़ जाता है, 180 डिग्री से मुड़ जाता है। नहीं, जिस रास्ता पे आया उसी रास्ता पे लौट के चला जाता है परपेंडिकुलर गिरने पे, तब तो 180 डिग्री से मुड़ता है। नहीं, कैसे मुड़ता है, डेविएट तो होता ही है। दूसरा में कह रहा है incline reflected through plane mirror, incline अगर रिफ्लेक्ट होता है तो भी मुड़ता है। और आपको पता भी होगा कि इस टाइम पे जो मुड़ता है, जितने एंगल से डेविएट करता है प्लेन मिरर में, उस डेविएशन का फार्मूला 180 - 2i होता है। मैं पढ़ाया हूं लेक्चर वीडियो में। नेक्स्ट में कह रहा है इमर्ज थ्रू प्रिज्म। भैया जब प्रिज्म से लाइट निकलता है तब तो ये मुड़ता ही है ना, बेस की ओर बेंड करता है, नहीं आधार की ओर, बेस की ओर लाइट मुड़ जाता है। चौथा में कह रहा after emerging after refraction through parallel glass slab, बिल्कुल सही है। पैरेलल ग्लास स्लैब से जब रिफ्रैक्शन होता है उसके बाद लाइट नहीं मुड़ता है, क्योंकि पैरेलल ग्लास स्लैब में डेविएशन नहीं होता, शिफ्टिंग होता है, डेविएशन नहीं होता। देखिए ना कैसे पैरेलल ग्लास स्लैब पे लाइट ऐसे आया, तो अगर पैरेलल ग्लास स्लैब रास्ता में नहीं आता, ये स्लैब नहीं आता रास्ता में, कांच का सिल्ली, तो लाइट हमारा सीधा जाता। लेकिन लाइट यहाँ पे एक बार यहां मुड़ गया, देखिए एक बार यहां मुड़ गया, और उसके बाद एक बार यहां मुड़ा तो एक बार और मुड़ेगा। सही है, देखिए स्टूडेंट्स मैं साफ से फिगर कर रहा हूं, देखिए एक बार वहां मुड़ा तो एक बार और मुड़ेगा, तो एक बार यहां लाइट मुड़ रहा है और एक बार ये लाइट है, तो आपको तो पता है कि दोनों लाइट, जो आने वाला लाइट है पैरेलल ग्लास स्लैब पे, ये वाला लाइट देखिए आने वाले लाइट का रास्ता और ये जाने वाले लाइट का रास्ता है, दोनों मुड़ा नहीं बल्कि समानांतर एक दूसरे के पैरेलल शिफ्ट कर गया, लेकिन मुड़ा नहीं। मुड़ने का मतलब होता है कुछ एंगल से मुड़ जाना। ओके, तो याद रखना है कि जब पैरेलल ग्लास स्लैब पे लाइट आता है तो मुड़ता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, अगले नंबर क्वेश्चन पे, और देखते देखते नेक्स्ट क्वेश्चन में आ गए। ऐसे ही प्यार सपोर्ट कीजिए स्टूडेंट्स, एक एक चीज को हम लोग सब पढ़ते चलेंगे, और अभी तक लाइक नहीं किए तो लाइक करके शेयर कर दीजिए। अरे इतना तो बनता है ना स्टूडेंट्स, एज अ टीचर इतना तो आप लोगों पे हक जता ही सकता हूं ना कि आप लोग लाइक करके वीडियो को शेयर कीजिएगा, प्यारा सा कमेंट कीजिएगा, इतना तो हक रख सकता हूं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं तो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा जा रहा है dispersion of white light through any medium is possible only when medium is, मतलब मीडियम से डिस्पर्सन कब पॉसिबल हो सकता है। ऑप्शन में कह रहा है जब मीडियम वाटर हो, ऑप्शन ए में कहा जा रहा है मीडियम वाटर हो, नहीं, मीडियम के अलावा कोई और रह सकता है, वाटर के अलावा कोई और मीडियम रह सकता है तो भी हो सकता है डिस्पर्सन। ग्लास हो, नहीं, ग्लास के अलावा भी कोई, वाटर और ग्लास, एनी ट्रांस, बिल्कुल सही है, एनी ट्रांसपेरेंट मीडियम, कोई भी ट्रांसपेरेंट मीडियम हो, जैसे आपका कांच का, ग्लास का, ये आपका प्रिज्म है, इससे ठीक है लाइट का डिस्पर्सन हो जाता है, सात रंग में लाइट टूट जाता है। लेकिन मान लीजिए कांच का ना होके पानी का होता आपका, या प्लास्टिक का होता, तो क्या नहीं डिस्पर्सन होता? वहां भी होता। ट्रांसपेरेंट मीडियम से मतलब है ना हमें, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, एनी ट्रांसपेरेंट मीडियम। अगले क्वेश्चन में आ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़िए आराम से, सोचिए और हमको बताइए क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन में। When ray of light transmit through the prism then always occurs, मतलब रे ऑफ लाइट जब प्रिज्म से गुजरता है तो हमेशा क्या होता है, क्या होता है, बेस की ओर मुड़ जाता है। Angular deviation of ray towards base, मतलब कि रे बेस की ओर मुड़ जाता है, इसका सही आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, अगले क्वेश्चन में आ गए 15 नंबर क्वेश्चन में, करा in Rayleigh scattering of light, in Rayleigh scattering of light magnitude of scattered light is proportional to 1 by lambda to the power 4। हाँ, स्कैटर्ड लाइट का जो मैग्नीट्यूड होता है वो लेमडा के पावर 4 ही का ना होता है, ज्यादा मेजर हम लोग उसी को बोलते हैं, मैं बता भी चुका हूं, ए प्लस समथिंग समथिंग करके जो फार्मूला आता है, डिस्पर्सन में हम लोग पढ़े भी थे, सॉरी स्कैटरिंग में हम लोग पढ़े भी थे, स्कैटरिंग को डिस्पर्सन कभी बोल दे रहा हूं, कभी डिस्पर्सन को स्कैटरिंग बोल दे रहा हूं। स्कैटरिंग में हम लोगों ने पढ़े थे ना रैले का एक्सपेरिमेंट, सॉरी रैले का इक्वेशन, तो 1 बाई लेमडा का पावर 4 का प्रोपोर्शनल होता है। ओके, अगर इनवर्सली प्रोपोर्शनल बोलता तो 1 बाई लेमडा का पावर 4 ना बोल के लेमडा का पावर 4 बोलते। जैसे जो मैग्नीट्यूड है ये स्कैटरिंग का वो 1 बाई लैम्डा 4, तो लैम्डा के 4 पावर 4 का या तो बोलिए इनवर्सली या 1 बाई लैम्डा 4 बोलिए, तो डायरेक्टली बोलिए या सिर्फ प्रोपोर्शनल बोलिए। ओके, तो कह रहा किसके प्रोपोर्शनल है, तो 1 बाई लैम्डा के पावर 4 का। अगर बोलता कि किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है तो लैम्डा के पावर 4 का बोलते। वो तो मैथ का चीज है ना, ये तो समझे होंगे ना मैथ में, यानी इसका आंसर डी होगा। I hope students कि आप समझ गए होंगे, सीख गए होंगे। पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, समझते रहिए। कोई भी डाउट होता है तो ऊपर जो कॉन्टैक्ट नंबर ये दिख रहा है इस पर बिना किसी हिचकिचाहट, विदाउट एनी हेजिटेशन के कॉल कीजिए, क्योंकि हमारा टीम आप ही के लिए बैठा हुआ है ताकि आपके हेजिटेशन को दूर कर सके। कोई भी दिक्कत होता है तो AIMING HIGH app को डाउनलोड करके वहां देख सकते हैं। फुल ईयर physics घर बैठे ऑनलाइन स्टडी कर सकते हैं AIMING HIGH app से, और मैं तो आप लोगों के साथ हूं ही। पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, समझते रहिए। जाते जाते लाइक करके वीडियो को फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।